जहिन दोस्तों वेलकम टू मैं चैनल दोस्तों लाखो कड़ोरो भारतिय फुटबॉल फैंस का वो डिमान आखिरकार पूरा होने का समय आ गया है जब एक भारतिय बंक सभूत इरानियन मुल्क का खिलाड़ी उमेद सिंग अपना इरानियन पासफोर्ट को सरेंडर करके भारतिय फुटबॉल टीम का साथ जोडने का इच्छा जाहिर कर चुका है दोस्तों ए न्यूस अगर सच हुआ तो एक भारतिय फुटबॉल का लिए माइल स्टन होने वाला है उमेद सिंग का भारतिय फुटबॉल टीम का साथ जोडने से ना ही केबल भारतिय फुटबॉल टीम मजबूत होगा बलकि उमेद सिंग पूरा बिस्स में फैला हुआ भारतिय बंक्सेबूत खिलाडियों का लिए एक रास्ता बना देगा भारतिय फुटबॉल टीम का साथ जुरने का लिए इसका फल्स रूप एक सांदर और पाउरफूल इंडियन नेशनल फुटबॉल टीम देखने का हर भारतिय के सपना बहुत ही चल पूरा होगा दोस्तो भारतिय फुटबॉल अभी जिस लक्स के साथ अग्रेसर हो रहा है वो भी सही है ग्रास्रूट लेवल पे भी काफी ज़्यादा काम हो रहा है लेकिन इस प्रोसेस को सफल होने में काफी इंतेचार करना पड़ेगा जोकी उमेद सिंग जैसा सांदार खिलाडी भारतिय फुटबॉल टीम के साथ डाइरेक्ट जूडने से हमें बहुत ही जल लक्स प्रापती हो सकता है इंडियान फुटबॉल टीम को वर्ल्ड काफ में खेलते हुए देखना हर भारतिय के सपना भी बहुत ही जल पूरा हो सकता है दोस्तो हम उमीद करेंगे भारत सरकार भी इस मामले में जरूरी कदम उठाएगी और उमेद सिंग जैसा और भी सांदार खिलाडी भारतिय फुटबॉल टीम के साथ जूड़ पाए इसका ध्यान रखेगी दोस्तो इस मामले में आपका क्या रहा है कोमन में जरूर बताए जैहिन दोस्तो